नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारा Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें, जिससे समय समय पर हमारे नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, गृहस्थी अनुकूल बनी हुई है। अपने संपर्क सूत्रों को और अधिक मजबूत करें कि इनसे आपको मन अनुकूल परिणाम मिलने वाले हैं। आप खुद को ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे। घर की सुख सुविधा संबंधी कार्य में भी आपका महत्वपूर्ण योगदान रहेगा। दोस्तों, गृहस्थी बेहतर बनी हुई है। कोई उधार दिया हुआ पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी। आप अपने काम को नया रूप देने के लिए कुछ रचनात्मक गतिविधियों में रुचि लेंगे तथा अपने जीवन शैली को भी और अधिक उन्नत करने के लिए प्रयासरत रहेंगे। सामाजिक अथवा सोसाइटी संबंधी गतिविधियों में समय बीतेगा। समान विचारधारा वाले किसी व्यक्ति से संपर्क बनाना आपके लिए प्रसन्नतादायक रहेगा। जीवन स्तर को सुधारने के लिए आपके द्वारा किए गए प्रयासरत सफल रहेंगे। दोस्तों, घर के वारिस सदस्यों के मार्गदर्शन से कुछ पुराने खराब संबंधों में सुधार आएगा। धन संबंधी गतिविधियां सकारात्मक बनी रहेंगे, जिससे आप शारीरिक और मानसिक रूप से सकारात्मक महसूस करेंगे तथा आप अपने रचनात्मक तथा रुचि संबंधी कार्यों को भी सुचारू रूप से अंजाम दे पाएंगे। मित्रों या सहयोगियों से फोन पर ही कोई महत्वपूर्ण वार्तालाप फायदेमंद साबित होगी। आपको अपनी किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा और आप अपने आत्मविश्वास तथा भरपूर ऊर्जा द्वारा अपने कार्य को उचित अंजाम देंगे। दोस्तों, गृहस्थी बहुत ही सकारात्मक बनी हुई है। प्रयासरत आर्थिक मामलों में जीत हासिल होगी तथा कार्य योजना भी सफल रहेंगे। कोई प्रॉपर्टी अथवा पारिवारिक संबंधित रुका हुआ मामला भी हल होने से परिवार में सुकून रहेगा। चलिए दोस्तों, इसी के साथ बात कर लेते हैं नेगेटिव की। हो सकता है कि किसी कार्य में कुछ बाधाएं आए, जिसकी वजह से आपकी मनोस्थिति विचलित रहेगी और इसका असर घर की व्यवस्था पर भी पड़ेगा। किसी भी प्रकार के स्थान परिवर्तन संबंधी गतिविधियों को लेकर तनाव रह सकता है। पारिवारिक सदस्यों के बीच कुछ वैमनस्य की स्थिति बन सकती है, जिसकी वजह से तनाव बना रहेगा। इसलिए धैर्य और संयम बनाकर रखना आवश्यक है। घर के बड़े बुजुर्गों का स्वास्थ्य परेशानी का कारण बनेगा। इस प्रकार की छोटी-छोटी समस्या आपके लिए तनाव का कारण बन सकते हैं। घर की सुख सुविधा संबंधी चीज़ों की खरीदारी में खर्चा होगा, जिसकी वजह से बजट बिगड़ सकता है। कोई महत्वपूर्ण वस्तु के खोने या चोरी होने की भी आशंका लग रही है।
बच्चों की गतिविधियों और संगति पर नजर रखना जरूरी है, उनका मार्गदर्शन करते रहें। बच्चों की अत्यधिक घर खर्चालू प्रवृत्ति पर अंकुश लगाना जरूरी है। भावुकता की बजाय व्यवहारिक दृष्टिकोण रखें, वरना लोग आप पर गलत फायदा उठा सकते हैं। अपने क्रोध व आवेश पर नियंत्रण रखें। दोपहर बाद मन में कुछ नकारात्मक विचार भी परेशान करेंगे। दोस्तों, दिन के दूसरे पक्ष में सावधान रहने की आवश्यकता है। अचानक कोई मुसीबत आपके सामने खड़ी हो सकती है तथा व्यर्थ के कार्य में भी समय व्यतीत होगा। कभी-कभी आपका अति आत्मविश्वास और अहम आपके बनते कार्य में रुकावट डाल सकता है। दोस्तों, आय व व्यय में उचित सामंजस्य बनाकर रखें, वरना आर्थिक स्थिति संबंधी कुछ समस्या बन सकती है। कुछ नकारात्मक प्रवृत्ति के लोग आपके कार्य में विघ्न कोशिश भी करेंगे, इसमें ऐसे लोगों से संपर्क न बनाए रखें। जीवन में किसी प्रकार के अधूरेपन का एहसास रह सकता है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं व्यवसाय की। इस समय व्यवसायिक स्थल पर किए गए सुधार बेहतर साबित होंगे और उनका फायदा भी आपको मिलेगा। आप अपने बिजनेस को लेकर कुछ ऐसे कदम उठाएंगे जो एकदम सही साबित होंगे। ऑफिस की गतिविधियों में कुछ राजनीतिक चल सकती है, सावधान रहने की कोशिश करें, लेकिन समय निकालकर आप मेहनत से अपने रुके हुए काम पूरे कर पाएंगे। नौकरी पेशा लोग अपने ऑफिशियल कार्यों को नियत समय पर पूरा करने का प्रयास करें, वरना मुसीबत में पड़ सकते हैं। व्यक्तिगत व्यस्तता की वजह से बिजनेस के कामों में रुकावटें आ सकती है। ज़्यादातर काम समय पर हो जाएंगे। रुका हुआ पैसा मिलने से राहत मिलेगी। नौकरी पेशा लोगों को कोई अनचाही ऑफिशियल यात्रा करनी पड़ सकती है। दोस्तों, इस वक्त किसी योजना पर काम करना नुकसानदेह रहेगा। बिजनेस के नज़रिए से गृह स्थितियां आपके पक्ष में नहीं है। प्रॉपर्टी संबंधी कोई भी डील करनी है तो अत्यधिक मुनाफे की उम्मीद रखना उचित नहीं है। नौकरी पेशा व्यक्तियों पर अपने उच्च अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा। जॉब और बिजनेस में काम ज़्यादा रहेगा और काम में कुछ समस्या भी रहेंगी, लेकिन सूझबूझ से इनका निवारण हो सकता है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़ी बिजनेस में फायदेमंद अनुबंध होंगे। नौकरी पेशा लोगों के लिए भी पदोन्नति के मौके मिलेंगे। दोस्तों, बिजनेस में लेन देन संबंधी गतिविधियों में सावधानी रखें। कागजी कार्रवाई में किसी भी तरह की धोखा होने की आशंका लग रही है। नज़दीकी लोगों की अपेक्षा किसी अनजान व्यक्ति से सहायता मिलना आपको आश्चर्यचकित करेगा। वहीं बात करते हैं लव लाइफ की। पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा, जिसका असर परिवार के सुख शांति को भी बनाए रखेंगे। दोस्तों, समय के अभाव के कारण परिवारजनों के साथ उचित समय व्यतीत नहीं कर पाएंगे, परंतु घर की व्यवस्था उचित बनी रहेगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग रहेगा। जीवन साथी तथा अपने प्रियजनों और पारिवारिक लोगों के प्रवाह करना आपके मान सम्मान को और अधिक बढ़ाएगा। प्रेम संबंधों में भी नज़दीकियां बढ़ेंगे। पति पत्नी के आपसी संबंधों में कुछ टकराव हो सकता है, इसका असर पारिवारिक व्यवस्था पर भी पड़ सकता है। व्यर्थ के प्रेम संबंधों में दूर रहें। दोस्तों, वैवाहिक संबंधों में छोटी मोटी नकारात्मक बातों की वजह से घर की व्यवस्था बिगड़ सकती है। प्रेम संबंधों से दूरियां भी बनाकर रखें।
पति पत्नी के आपसी संबंध मधुर रहेंगे, परंतु प्रेम संबंधों में किसी प्रकार का शक उत्पन्न हो सकता है। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं स्वास्थ्य की। अत्यधिक कार्यभार का असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है, इसलिए समय समय पर आराम भी लेने की आवश्यकता है। गैस और छाती में जलन जैसी समस्या रहेगी। अत्यधिक मसालेदार खान पान से परहेज करें। वर्तमान मौसम की वजह से स्वास्थ्य कुछ नरम रहेगा। इस समय आयुर्वेदिक चीज़ों का सेवन करना उचित है। दोस्तों, पैरों में दर्द या सूजन जैसी समस्या रहेगी। अत्यधिक काम के बीच आराम भी लेना आवश्यक है। अत्यधिक तनाव के कारणों से अपना बचाव करें, वरना इनका असर आपके स्वास्थ्य पर भी पड़ सकता है। मौसम के अनुरूप अपने दिनचर्या व्यवस्थित रखना जरूरी है। आयुर्वेदिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें। चलिए दोस्तों, आप बात करते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, मंगलवार के दिन धन प्राप्ति करने के लिए आसान उपाय करें। हनुमान जी अवश्य आपको मनोकामना कर देंगे पूरी। दोस्तों, मंगलवार के दिन ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने के बाद बर के पेड़ का एक पत्ता ताज़ा हरा वाला तोड़ें और इसे शुद्ध जल में धो लें। इस पत्ते को लेकर हनुमान जी के मंदिर में जाकर कुछ देर हनुमान जी के चरणों में रखकर तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। अब उस पत्ते को सीधे हाथ से हनुमान जी के चरणों से उठा लें एवं उस पर शुद्ध केसर से श्री नाम ग्यारह बार लिखकर हनुमान के हृदय का थोड़ा सा सिंदूर लगाकर पत्ते को हमेशा अपने पर्स में रख लें। ध्यान रखें कि इस उपाय करते समय कोई देखे या टोके नहीं। दोस्तों, ऐसा करने से पैसा आपके पास खुद ब खुद आ जाएंगे और सारे कष्ट दूर भी हो जाएंगे।
दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग लाल है और भाग्यशाली अंक दो है। दोस्तों, अगर हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से, श्रद्धा मन से जय श्री राम जरूर लिखें। धन्यवाद।